तो क्या बोलती मेरी वंटाइगी पबलेग मैं आपका छपरी डोस्टर सो गाइस यार क्या बता आपको आज में वीडियो बनाने वाला था लेकिन मार कैसे में पंखा जो है न पंखा वो चल नहीं रहे बस खट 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 आवाज मार रहे है यार कते ही वेकार यार मतलब कल मौसम विवाग वालों ने बोला कि आज बारीश होगी लेकिन महा कसम बारीश का कोई अता पता है नियो पसीना वहरा अलग नेक्स्ट लेविल का पसीना गर्मी केचे केचे लोग रहते है यार यहां पर चल तुम पागल कुत्ते का गाड़ी मुंबई की इतनी बूरी हालत है कि गर्मी से लोग परिशान है उपर से अभी जो लेटिस मूवी आए ना आधिपुरुष तो यार उसका टीजल लॉंच होने के बाद मैंने एक वीडियो देखा था तो यह वीडियो देखो यहां चल रहा है सब लोगों को एक request है कि हमारे हनुमान जी के लिए आधिपुरुष के हर शो में एक seat आप खाली रखें जहां जहां आधिपुरुष का शो लगेगा पूरे विश्व में everywhere in the world wherever there is आधिपुरुष शो each and every show I request on behalf of all of us to our producers and distributor that please keep one seat for our हनुमान जी he will come he will come to see drama रुको जरा सबर करो बोला धक्का बुक्कीने करने का अरम सी लेने का सो देख रहे हो कि इसका मतलब इंट्यूव्यू देखने के बाद कोई भी देखने जाए गए तो आपन भी गए देखने समझे लेकिन इतनी वाहियाद पिक्चर बनाई है और निलोगने इतनी वहयाद, पूरा पैसा बरबात. अभी मैं ऐसा क्यूझ बोल रहा हो? तो जुनने पिक्चर देख लिया होगा, उन्हें पता ही होगा कि मैं क्यूझ बोल रहाँ? और जिन्होंने नहीं देखा, तो उनके लिए मैं कुछ क्लिप्स दिखाता हूँ तो अभी देखो तेल तेरे बाप का आग भी तेरे बाप की और चलेगे भी तेरे बाप की नहीं तो गाइज देखा जो मेन केरेक्टर है हनुमान जी उनका डायलोग देखा यार मेरे गली के जो नुकड के वो छपरी लोग है ना लाल पीले वाले बाल महा कसम उनको भी फेल करती है मतलब इतने वाहियाट डायलोग कौन हैं इन लोग कहां से आते हैं और उपएसे इन लोग ने इंटर्वी में बोला कि एक सीट हर ठेटर में खाली छोड़ना ताकि हमारे हनुमान जी आएंगे बराबर जहां पर भी रामाइन चलता है वहां पर हनुमान जी आते हैं ये लोगों का मानना है और लिटरली हो भी सकता है क्योंकि मेरे पास एक क्लिप हाथ लगा है जो लिटरली में आपको शो करता हूँ तो देखो जैसा ये चाहते थे कि एक सीट खाली रखो ताकि हमारे हनुमान जी देखने आएंगे तो आपको पता ही होगा कि हमारे यहां पर ये जो हिंदूस्तान में बंदर को हनुमान जी का रूप मानते हैं तो लिटरली क्लिप में आपको दिखाया कि बंदर देखने आ हैं मतलब इंस्ट समझ लोगे हनुमान जी देखने हैं लेकिन क्या पिक्चर बनाया है यार इतनी वाहियाद समझ रहो आप यार विचार है हनुमान जी भी सोच रहोगे कि क्या हो रहे है घोर कल्योग बाबा घोर कल्योग रावन को लुग देखा क्रियेटिविटी के नाम पे रावन को तो भाई साब इन्हों ने चपरी बना दिये यह देखो तो यह है हमारे चपरी रावन अगर हॉलिवूड मुवी में रूल मिला होता है तो कते याग लगा देते हैं चपरी लग रहे हैं से काट बाकी का शॉर्ट उपल से खड़ा मा कसम रावन कब से ऐसा होने लगा आपको पते हैं रावन कैसा होता है अभी जो क्लिप देखो यह है रावन जो ग्यानी और राजा थे तो देखा यह होते हैं हमारे रावन अरे रावन विद्वान था ग्यानी था सबसे बड़ा और इन लोग ने उन्हें गली का चपरी बना दिये कतेई वेकार कतेई पूछो मत और राम भगवान का लुक कैसा होना चाहिए अब ही बताओ कि लुक होना कैसा चाहिए और यह राम लग रहा है क्या कहीं से राम लग रहा है अरे यार इसे मजा के लावा बोल रहा हूँ कि विलन का रोल देते तो मजा भी आ जाता रावन का रूल देते हैं तो साइध सूट भी होता लेकिन यार बाहु बाली पिक्चर के लिए ठीक है लेकिन यहां पर लुक मैटर करता है हमारे पते है राम कैसे थे जो 930 में चलते थे ना उनका क्लिप देखो यह है राम जिनकी जलक देखते ही संसकारों का पता चलता है य उसमें रामायन चलता था तो हमारे जो बुड़े थे ना बुड़े जो बच्चे थे बुड़े थे मतलब समझ रहो कि रात की नींद हराम करके वहां पर रामायन देखने जाते थे वह भी एकदम श्रद्धा से जब तक रामायन चल रहा है तब तक सब शान्थ सिर्प गौ याद मतलब रामायन के नाम पे न इन लोग ने पबजी बनाया है और वानर सेना के से उनीची है यार इनके मूवी में तो कुछ और ही लग रहा है वानर सेना की जगा इन लोग ने तो वो ओखे थे न वो टेमपल रन में जो किंग कॉंग भागता है न वीजे वीजे तो आज मैं दोड़ा दोड़ा के लेगा रुक मेर को आने दे मतलब यार तुम अगर कुछ चीज दिखा रहे हो कुछ धार्मिक दिखा रहे हो तो लिटरली वो उस तरीके का होना चीओ तुमने क्या बनाया कतेई बेकार बनाया कतेई बेकार समझे रिव्यू देखोगे मै आपको कुछ लोगों का रिव्यू दिखाता हूं जाता हूं मैं हिंदू धरम का आदमी हूं और ऐसे पिक्चर बनाने के बाद में शरम आनी चाहिए ओम्राउत को अम्राउत को शरम आनी चाहिए और अभी आप देखना आपके सामने जल्दी पब्लिक आने वाली आपको रिवी देखा ओडियंस कितनी भड़की वी है चलो ठी डावन और मेधनथ अब हम बात करते मेधनथ की तो ये देखो मेधन आद का जलक कशेंधा और नगा जादा-ड़्या सभन के था क्यों सुचने वाली वात याए ये बड़ा सूचने वाली वात है कि उस समय पर टैटू और और उपा से नीचे दाख पुरा टेटू ही बन है भाई साब हमारे जो मेगना थे ना जो हम 90 से देखते आ रहे हैं वो थे कुछ इस तरीके के कम सकम यह लगतु रह एक राजा का बेटा है और इन लोग ने उसे तो टेटू की दुकान मना दिया है बतो और मूवी के डावाख डायलोग इतने वहियात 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 की पूछो मत और जो भाई साब ने वी एफेक्स पे काम कीई है इतना सारा उजल-उजल कया पैसा व चमगादर क्या दा वो पता निए कौन जा ड्रेगन पर बिटाया अरे उरन तसक्री होती थी उस समय पर उरन खटोला समझ रहो और यह कहां ड्रेगन मतलब चमगादर से भी वहियाद लग रहा है और एक चीज और में हां कि रावन की जो लंका थी सोने की भाई साब पूरी मुवी में तीन घंटे की मुझे सोना कहीं नहीं दिखा बस मेरा सोना आ रहा था नींद मस्ट दो पैर उपर करके मतलब समर्यों सेट एक दम मस्ट दिया था कंफिटेवल सोफा वाला तो मस्ट दो पैर ऐसे टांग उपर करके मैं सोही रहा था पूरी मूवी में मतलब सोने की लंका की जगा तुमने कोईले की लंका बना दी है सोना पता है कैसा होता है अगर तुम्हें रामायन ही बनाना था तो तो यार तुम समझ रहू में तुम्हारा ग्यान इतना है कि तुम रामायन पढ़ नहीं सकते तो कम से कम वो मूवी को देखके सीरियल को देखके जो नाइटीज में चलती थी कुछ आइडिया तो ले लेते है मतलब इतना वाहियात और हमारे हनुमान जी की बात करें तो भा ऑईसा हनुमान जी के कौंसे फोटो में तुमने सिर्प मूछे नहीं देखा है और दाड़ी है बताओ भाई ऐसा कोई आपने अब तक हनुमान जी को पूजा है किसी भी फोटो में किसी चीज में आपने देखा है कि हनुमान जी की मूछे नहीं हो दाड़ी है हनुमान जी कम कुछ हो जादा बना लिए अब मैं नाम नहीं लूँगा ओडियंस बढ़क जाएगी मतलब लिटरली लॉक्डाउन के दो साल पहले से लॉक्डाउन दो साल चार दो साल ये छे साल से मैंने कोई बॉलिविट की मुवी नहीं देखी सोचा मतलब टीजर के बाद इतना अच्छा इंटर्व्यू दिया लोग ने तो सोचा जाके देख ले तो कुछ ना कुछ होगा ग्यान की बाते पर या कते ही बूलो ना कते ही बेकान मुवी बनाए मतलब धर्म के साथ खेलना हो गया एक तरीके से तुमने एक शुद्ध डायल पर यह तो मैं उनकी इज़त करके तुम्हें छोड़ राहूं ने तो तुम समझे लो बोलने के लिए बहुत कुछ है और मुवी बहुत बेकार है तो जिन्होंने देख लिए उनको पता ही है और जिन्होंने नहीं देखा तो मैं हाथ जोड़के रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप देखना भी चाहो तो अकेले में जाओ ठीक है अगर आप सोचते हो कि ये मूवी पारावारिक है तो भाई साब ये कते ही पारावारिक नहीं है सबसे वाहियाद मूवी है समझे सबसे वाहियाद मूवी देखने लाइक नहीं है मतलब जो हमारी न्यू जनरेशन है नहीं देखने लाए गया लिटरल ये उन्हें 90 की दिखाओं करसम से बोल रहा हूं उनका ध्यान नहीं हटेगा लेकिन ये मूवी में तुम सोह हो गई तो बाकी में कुछ नहीं कहना चाहूंगा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीस लाइक शेर कमेंट जरू करना और बाकी का यार बहुत टैम से एक्टिव नहीं था आप सोच रहे दीरे दीरे एक्टिव रहे तो अभी हमारी वीडियो आती रहेगी बाकी की फिलाल तो ये पंखा ना चालू है अगर मी के मारे मुझे पसीना आ रहा है अब थोड़ा ठीक लग रहा है तावल के अब हड में सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो होप वीडियो अगर आपको अच्छा लगो प्लीस लाइक शेर कमेंट करना मत बुलना और जो जो मूवी देख लिया जाके आधी पुरिष तो कमेंट में बताना कि आपको कैसा लगा मुझसे मज पूचना मेरे पूरी वीडियो में बताया कि मुझसे सबसे वाहियाद पिक्चर लगा मुझे सबसे वाहियाद लगा है बाकि आपको कैसा लगा लिटरली बताना और नहीं या लिटरली बहुत मजा नहीं है मतलब बहुत